आगे हम बात करेंगे सिमडेगा की चुनावी मौसम है नेता नए नए वादे कर रहे हैं लेकिन सिमडेगा में एक गउँ ऐसा है जहां वहां के लोग कह रहे हैं कि सरकार एक बार हमारी भी सुनदो आखीरे गउँ के लोग सरकार से क्या चाहते हैं दिखे इस स्रिपोर्ट में ये गाव आज भी मूल भुस सुविधाओं की मार छेव रहा है गाव में ना पीने की पानी की व्यवस्था है और ना ही सड़क का कोई खास दिज्वाब है जाओं में पानी ले बहुत तकली बाहे राइध घरी जाईला बहुत खिंधर पानी के उभाय के लानी लाय याव ती लाय हमें अदमी मुंग प्याव तकली भाथी तो गोरुचरी कहां में ना ही सब्सक्तित। पानी के कोई निपी ये गाव चौरू तरफ से जंगल और पहाड़ों से घिरा हुआ है जारखन के असल पहच्वार भी जल जंगल जंगी है लेकिन जारखन के विरासत को सम्हालने वाला यह धान घरा गाव पानी की घोर समस्या से चुच रहा है आठार गया दिकत थे सम्हालन जिकता है रात को मैंना लोग चहाम लोग रात को जाते हैं ऐता है रात में लेट जला कर इजी के पास तरी नहीं रहता है और कोई आता है आधमी के लिए तो गाय बैल बकिर क्या पिए ये रत्त कद देखते हुए हम लोग यहीं चाहते हैं कि हमारा गाव में जितना जल पानी और एक तोहीं माजंसी किसी भी कारण से अगर किसी को दिमार हो गया इसके लिए रोड की इसी भानी आमर जगे पानी कर अतना समझ से आ है नहीं कि आधा किनूमीटर दूर सबसे फर्स नमबर पानी लाने जाबे उकर में पानी लाने जाबे तो आधा भेट वे अधानी बेट वे और कादो लेडाल हुआ पातुर सरन पानी के आदमी हामें पिया थी मतलब हमर में इंसानियत कर तो कुनों नामें नखे हमें मनुस जनम है कि नहीं सबसे फर्स नमर आगर केखो भोट मांगे करी तो हमर आगे पीछ है मतलब घार आया है कि चला भाईया इरंक इंदमों उरंक इंदमों हमें सब के बहुत तूट जमा दे के जीत वाली मतलब हमें हमें मनुस रहती तो हमके कोई ना कोई जरूर ध्यान देते हैं एक दिजर इस गाउं पर भी देख लीजिए ये लोग भी इसी गाउं के रहने वाले हैं दीश और राज्यों के संसाधनों पर इनका भी उतना ही हग है जितना आपका और हमारा पीवी फॉर्टी फाइव के लिए सिंबेगा से अमन मिश्रक निपाउट